Hello everyone, welcome back to our channel Sunshine Fortunes Education. हमारा जो चैनल है यहाँ पे हम लोग आपके लिए लेटेस्ट और ग्रेटेस्ट टिप्स लेके आते हैं अब्रॉड से पढ़ाई से रिलेटेड। मेरा नाम Gunjan Malhotra है और आज हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करेंगे टॉपिक जिसका नाम है study in Germany for Indians, Indian students के लिए हम लोग ये डिटेल लेके आए हैं। और अगर आप एक Indian स्टूडेंट हैं और आप Germany जाके पढ़ाई करना चाहते हैं, higher education लेना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम लोग पहले बात करेंगे benefits of studying in Germany के बारे में। Germany एक ऐसी डेस्टिनेशन है जो सिर्फ अपनी रिच हिस्ट्री और ब्यूटीफुल लैंडस्केप्स के लिए फेमस नहीं है, बट अपने टॉप नॉच एजुकेशन सिस्टम के लिए भी बहुत फेमस है। एंड कुछ रीजंस जो हैं जो आपको कंसिडर करना चाहिए जो Germany को पढ़ने के लिए लुक्रेटिव बनाते हैं वो है कि पहला, Germany बहुत से टॉप रैंक यूनिवर्सिटीज का हब है, बहुत सी टेक्निकल यूनिवर्सिटीज है, बहुत सी पब्लिक यूनिवर्सिटीज हैं, बहुत सी यूनिवर्सिटीज हैं जो कि म्यूनिक में बेस्ड हैं, लुडविग में बेस्ड है, बर्लिन में बेस्ड हैं, और इसके साथ साथ प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस भी काफी ज्यादा है वहाँ पे। और साथ में कॉस्ट ऑफ एजुकेशन बहुत ज्यादा affordable है। पब्लिक यूनिवर्सिटी तो भैया फोकट में स्टूडेंट्स को पढ़ाती है, फ्री ऑफ कॉस्ट स्टूडेंट्स को पढ़ाती है। प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस भी जो हैं काफी ज्यादा स्कॉलरशिप्स देती हैं Indian students को और अपने तरफ अट्रैक्ट करती हैं। Germany में बहुत से कोर्सेज अवेलेबल हैं और इंग्लिश लैंग्वेज में भी आपको प्रोग्राम्स मिल जाता है जो कि international students को अट्रैक्ट करता है। एंड डिफरेंट फील्ड्स जैसे engineering, natural sciences, social sciences, arts are very very popular in particular. चलिए अब हम लोग एप्लीकेशन प्रोसेस के बारे में बात करते हैं। अलग-अलग क्या स्टेप रहते हैं Indian students के लिए जो कि Germany में जाके पढ़ना चाहते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप रहता है कि भैया टाइमली आप स्टार्ट कीजिए एप्लीकेशन प्रोसेस। बहुत से स्टूडेंट्स अप्रोच करते हैं डेडलाइन से पाँच दिन पहले, ऐसे स्टूडेंट्स का कहीं कुछ नहीं होता, एक साल दो साल वेस्ट हो जाता है। तो पहला काम है आपको रिसर्च करना है और अपना कोर्स ठीक से चूज करना है। रिसर्च करने के लिए आप डी ए ए डी की वेबसाइट चेक कर सकते हैं, यूनिवर्सिटी पोर्टल्स चेक कर सकते हैं, यूनी असिस्ट चेक कर सकते हैं, आपको काफी डिटेल्स मिल जाती है। प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस टारगेट कर रहे हैं तो डायरेक्टली उनकी वेबसाइट चेक कर सकते हैं या हम लोगों से कनेक्ट कर सकते हैं। दूसरा, आपको एडमिशन रिक्वायरमेंट चेक करना पड़ता है। एडमिशन रिक्वायरमेंट जो होती है हर यूनिवर्सिटी की वेरी करती है और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो होता है वो अलग-अलग होता है। जैसे लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी चाहिए होती है, आईएल्स या टोफिल या पीटी, और इंग्लिश प्रोग्राम्स के लिए, और जर्मन टॉट प्रोग्राम्स के लिए टेस्ट डैफ और डीएसएच जो होता है वो चाहिए रहता है। नेक्स्ट, आपको आपके डॉक्यूमेंट्स जो है वो अच्छे से प्रिपेयर करने चाहिए और जैसे कि अकेडमिक ट्रांसक्रिप्ट्स हुआ, आपका passport, letter of statement of purpose, letter of recommendation, resume है, सब कुछ आपको इकट्ठा करना पड़ता है। नेक्स्ट, आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन करना पड़ता है। ऑनलाइन एप्लीकेशन अगर पब्लिक यूनिवर्सिटी में कर रहे हैं तो यूनी असिस्ट का जो पोर्टल है आप उसको यूज कर सकते हैं या यूनिवर्सिटीज के डायरेक्ट पोर्टल्स को भी चेक कर सकते हैं। प्राइवेट एप्लीकेशन कर रहे हैं तो यूनिवर्सिटीज की जो डायरेक्ट पोर्टल्स हैं वहां से एप्लीकेशन कर सकते हैं। जब ऑफर आ जाए, सब हो जाए, ब्लॉक अकाउंट खोलिए। ब्लॉक अकाउंट खोलने के बाद स्टूडेंट वीजा की जो एप्लीकेशन है आप वो फाइल करते हैं, इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर करते हैं, अपॉइंटमेंट लेते हैं जर्मन कॉन्सुलेट में जाके अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करने के लिए और फाइनेंशियल प्रूफ देते हैं। ब्लॉक अकाउंट हो गया, इसके अलावा जो आपका रिमेनिंग tuition फीस है अगर प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में जा रहे हैं तो ये सारा आपको दिखाना पड़ता है। नेक्स्ट बात करेंगे पार्ट टाइम जॉब्स के बारे में। अगर आप एक स्टूडेंट हैं जो Germany में जाके पढ़ रहे हैं तो आपको जान के खुशी होगी कि आप पार्ट टाइम जॉब कर सकते हैं अपने लिविंग एक्सपेंसेस कवर करने के लिए Germany में। 20 घंटे पर वीक आप सेमेस्टर्स के टाइम काम कर सकते हैं और जब छुट्टियां चल रही होंगी तो फुल टाइम काम कर सकते हैं, जो कि जनरली 40 आवर्स इन अ वीक रहता है। और अलग अलग सेक्टर्स में यहाँ पे आपको पार्ट टाइम जॉब्स मिल जाते हैं, जैसे कि retail sector, hospitality sector, even internship जो होती है वो भी आपको अपनी फील्ड से रिलेटेड मिल जाती है। और let's say कि आवरली वेज जो होती है वहाँ पे पार्ट टाइम जॉब्स की वो नाइन टू फिफ्टीन यूरोस तक रहती है, एक रेंज है ये। अब हम लोग बात करेंगे फुल टाइम जॉब्स और वर्क परमिट के बारे में। आपकी पढ़ाई कंप्लीट करने के बाद Germany में आपको एक्सीलेंट अपॉर्चुनिटीज मिलती है और आपको पोस्ट स्टडी वर्क वीजा, जिसको जॉब सीकर वीजा भी बोलते हैं, वो अठारह महीने की ड्यूरेशन का मिलता है। ये जो पीरियड है ये आपको अलाउ करता है वर्क एक्सपीरियंस गेन करने का, प्रॉपर जॉब खोजने का और अलग अलग सेक्टर्स में आप एम्प्लॉयमेंट ले सकते हैं, जैसे कि information technology, engineering, health care, automotive engineering से रिलेटेड, सिविल इंजीनियरिंग से रिलेटेड। लाइकवाइज बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज आपको Germany में मिल जाती है। एक बार जब आपको जॉब मिल जाती है, बाद में आप वर्क परमिट का एक्सटेंशन करा सकते हैं, ले सकते हैं, जो कि आपको स्टे बैक करने में हेल्प करता है, Germany में काम करने में हेल्प करता है। और मैं ब्लू कार्ड को हाईलाइट करना चाहूँगा, जो कि बहुत फेमस और पॉपुलर ऑप्शन है हाईली स्किल्ड वर्कर्स के लिए, और इसके करीब करीब बहुत सारे फायदे हैं। और ये एक पाथवे रहता है जो ब्लू कार्ड होता है परमानेंट रेसिडेंसी के लिए, जो कि फर्दर आपको सिटीजनशिप भी दिलवाने में हेल्प करता है। अब बात करेंगे permanent residency, PR and citizenship के बारे में। परमानेंट रेसिडेंसी की बात करें तो अगर आप Germany में रहते हैं, काम करते हैं कुछ टाइम के लिए, तो आप एलिजिबल हो जाते हैं परमानेंट रेसिडेंसी के लिए। Typically 33 months of employment with a blue card जो होता है आपको चाहिए। अगर आपकी जर्मन लैंग्वेज स्किल्स अच्छी है, आप ये डिमॉन्स्ट्रेट कर सकते हैं, तो 33 मंथ्स से 21 मंथ्स तक का आपको ब्लू कार्ड का जो वर्क एक्सपीरियंस ये चाहिए रहता है। इवेंचुअली आप अगर एलिजिबल हैं ब्लू कार्ड के लिए और आगे फर्दर परमानेंट रेसिडेंसी के लिए, तो कुछ टाइम जब आप रहते हैं तो ऑटोमेटिकली आप जर्मन सिटीजनशिप के लिए भी एलिजिबल हो जाते हैं। जनरली आपको आठ साल रहना पड़ता है Germany में सिटीजनशिप के लिए एलिजिबल होने के लिए। साथ में German language proficiency and integration भी प्रूव करनी पड़ती है। एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जो Germany के लिए Indian students को मैं हाईलाइट करना चाहूंगा वो है फैमिली रीयूनिफिकेशन वीजा का। अगर आप Germany में पढ़ाई करते वक्त अपने परिवार को अपने साथ ले जाना चाहते हैं, फैमिली रीयूनिफिकेशन वीजा बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके लिए अलग से हम लोगों ने एक वीडियो बनाई है, ऊपर लिंक डाल रहे हैं। आपका जो स्पाउस है वो अलाउड है, काम कर सकते हैं और आपके बच्चे जो है वो एजुकेशन और हेल्थ केयर की सर्विसेज Germany में ले सकते हैं। अब हम लोग आपको मल्टीनेशनल कंपनीज और सैलरी एक्सपेक्टेशन जो आप रख सकते हैं उसके बारे में बताएंगे अगर आप Germany में जाके पढ़ाई कर रहे हैं।
Germany एक हब है मल्टीनेशनल कंपनीज का और बहुत सारी फैंटास्टिक करियर अपॉर्चुनिटीज अलग अलग कंपनीज में अवेलेबल है Germany में, जैसे कि BMW, सीमेंस, सैप, बॉश। इस तरह की जो कंपनीज है वो हमेशा स्किल्ड प्रोफेशनल्स को सीक करती हैं Germany में। और एक ईयरली सैलरी अगर हम लोग बात करें Germany में तो टोटली आपके फील्ड और एक्सपीरियंस पे डिपेंड करती है। बट ऑन एन एवरेज एक ग्रेजुएट जो है फोर्टी थाउजेंड से sixty thousand euros per year expect कर सकता है Germany के अंदर, जो कि कंपेयर टू अदर कंट्रीज काफी अच्छा है। Return on investment is very high. Engineering, IT, health care professionals की सैलरी हाई रहती है, इनकी डिमांड भी Germany में बहुत हाई रहती है। उम्मीद करता हूँ आपको हमारी जो वीडियो है पसंद आई होगी। अगर आप एक इंडियन स्टूडेंट और Germany में जाकर पढ़ना चाहते हैं तो this is a right time. बहुत ज़्यादा जॉब ओपनिंग्स है। पास स्टूडेंट्स जो लास्ट फाइव सेवन ईयर्स में गए हैं अभी सेटल हो चुके हैं, सिटीजनशिप का भी सीन बन गया, पीआर मिल गया है उनको, ब्लू कार्ड मिल चुका है, फीडबैक बहुत अच्छा है, सैलरीज भी बहुत अच्छी मिल रही है उनको। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नीचे दिए हुए कमेंट सेक्शन में क्वेरी पोस्ट कीजिए। हम लोगों से कनेक्ट करना चाहते हैं अब्रॉड पढ़ने के लिए तो कमेंट सेक्शन का जो पहला कमेंट है वो Whatsapp लिंक है, उस पर क्लिक कीजिए, ऑटोमेटिकली अब हम लोग से कनेक्ट हो जाएंगे। और अगर आईएल्ट्स कोचिंग चाहिए, टोफिल कोचिंग चाहिए, पीटी कोचिंग चाहिए ऑनलाइन, हम लोगों से कनेक्ट कीजिए। इनिशियली फाइव थाउजेंड आईएनआर आपको लगेगा, जो कि further down the line process जब बढ़ेगा तो वो रिफंड कर दिया जाएगा आपको। ज़्यादा जानकारी लेना चाहते हैं तो हम लोगों से कनेक्ट कीजिए, हम लोगों को कॉल कीजिए, ताकि हम लोग आपको गाइड कर सकें और आपको करियर बिल्ड करने में मददगार रह सकें। May God bless you. I wish you a very happy learning.